नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, अगस्त का महीना अलविदा कहने वाला है, सितंबर का महीना दरवाजे पे खड़ा है और मैं आ गया हूँ O T T calendar लेकर। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इसमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपके काम की होने वाली है। तो दोस्तों, हम शुरुआत करेंगे सीरीज़ से, बाद में फिर मूवीज़ की चर्चा करेंगे, लेकिन एक एक करके पहले ये जान लेते हैं कि कौन सी सीरीज़ कब और कहाँ आने वाली है। तो दोस्तों, पहली तारीख को ही आप एक सीरीज़ देख पाएंगे जिसका नाम है turning point nine eleven and the war on terror. ये एक डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ होने वाली है, नेटफ्लिक्स पे आप इसको देख सकते हैं। नौ ग्यारह के आतंकी हमले की पृष्ठभूमि में ये बनी हुई है कि किस तरह से ये आतंकी हमला हुआ था, अलकायदा ने किस तरह से प्लानिंग की थी और इस हमले के बाद अमेरिका ने कैसे आतंकवाद को मुंह तोड़ जवाब दिया था। तो दोस्तों, इसकी जो ऑडियो है वो इंग्लिश में होने वाली है। फिर तीन सितंबर का जो दिन है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और बहुत सारे लोगों को इस दिन का इंतज़ार भी है और ये इंतज़ार है मनी हाइस्ट को लेकर के। मनी हाइस्ट के पार्ट फाइव का पहला वॉल्यूम तीन सितंबर को आने वाला है और बहुत सारी उत्सुकता अभी से इस सीरीज़ को लेकर के है और इसको अच्छे ढंग से नेटफ्लिक्स प्रमोट भी कर रही है। तो ये देखना इम्पॉर्टेंट रहने वाला है कि प्रोफेसर और उनकी टीम के साथ अब होता क्या है। दोस्तों, फिर दो तीन दिन का गैप रहने वाला है और सात सितंबर को आप देख पाएंगे ऑन the verge, ये भी आ रही है नेटफ्लिक्स पे। यहाँ एल ए की चार औरतों की कहानी है जो कि मिड लाइफ क्राइसिस से जूझ रही हैं और ये जो चारों औरतें हैं वो अलग अलग पृष्ठभूमि की हैं। एक शेफ़ है यहाँ, एक सिंगल मॉम है, एक हायरेस है और एक महिला है जो कि नौकरी की तलाश कर रही है। तो इसका भी ऑडियो इंग्लिश में आने वाला है। फिर आठ तारीख को आप देख पाएंगे दोस्तों Into the night, जिसका दूसरा सीज़न आएगा नेटफ्लिक्स पे। और दोस्तों, इसका जो पहला सीज़न था वो इंटरेस्टिंग था, यहाँ जो कहानी का कंसेप्ट रखा गया था वो काफ़ी अच्छा था। ये एक फ्रेंच सीरीज़ है लेकिन इंग्लिश में भी इसका ऑडियो आएगा। और पहले सीज़न में हमने ये देखा था कि जो सूरज की किरणें हैं कुछ खतरनाक हो गई हैं, इतनी खतरनाक कि जिसके ऊपर सूरज की किरण पड़ेगी वो मर जाएगा। ऐसे में कुछ लोग एक प्लेन में हैं और वो ये तय करते हैं कि सूरज से विपरीत दिशा में भागा जाए। वो लोग भागते भी हैं। एक ग्रुप जो है वो टनल में पहुंच जाता है जहां कुछ सोल्जर्स ने कब्जा जमाया हुआ है, वहां कुछ साइंटिस्ट भी हैं और इस समस्या का हल ढूंढा जा रहा है। तो दूसरे सीजन की कहानी अब इस समस्या के हल ढूंढने पर ही होने वाली है।
दोस्तों फिर नौ तारीख भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नौ को आप देख पाएंगे Mumbai Diaries छब्बीस ग्यारह, ये आ रही है अमेज़ॉन प्राइम वीडियोज़ पे। और छब्बीस ग्यारह के जो आतंकी हमला था, मुंबई पर जो आतंकी हमला हुआ था, उसकी पृष्ठभूमि में ये कहानी है। लेकिन यहाँ कहानी मुख्यतः एक हॉस्पिटल और कुछ डॉक्टर्स के इर्द गिर्द होने वाली है। जब पूरा शहर लहूलुहान हो गया था, उस समय हॉस्पिटल्स को, डॉक्टर्स को किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ा था और किस तरह के मनोभावों से उनको जूझना पड़ा था, इस तरह की कहानी आप देखेंगे। निखिल आडवाणी इसके डायरेक्टर हैं और इसके स्टार कास्ट भी काफ़ी दमदार है। मोहित रैना है यहाँ, कोंकणा सेन शर्मा है, टीना देसाई है, मृण्मयी देशपांडे, नताशा भारद्वाज, श्रेया धनवंतरे, तो बहुत सारे अच्छे कलाकार इस सीरीज़ में हैं। और इसका इंतजार भी हालांकि काफ़ी दिनों से हो रहा था। आपको मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि ये बहुत पहले ही रिलीज़ हो रहे होने वाली थी, लेकिन तांडव को लेकर के जो विवाद छिड़ा उसके बाद अमेज़न ने कदम कुछ पीछे खींच लिए थे, लेकिन अब ये सीरीज़ रिलीज़ के लिए बिल्कुल ही तैयार है। और दोस्तों दस तारीख को आप sonyliv पे देख पाएंगे पॉटलक। ये एक कॉमेडी और इमोशन से भरी हुई सीरीज़ होने वाली है। एक व्यक्ति हैं गोविंद शास्त्री, पत्नी के साथ रह रहे हैं और वो ये चाहते हैं कि जो उनके तीनों बच्चे हैं उनके साथ आकर ही रहें। तो इसी तरह की कहानी आप यहाँ देखने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों फिर आप देख पाएंगे दस तारीख को ही लूसीफर, जिसका कि ये छठा सीज़न आने वाला है। ये सीरीज़ भी काफ़ी अप्रिशिएटेड है, बहुत सारे लोगों ने इसको पसंद किया है। आप इसको नेटफ्लिक्स पे देख पाएंगे। फिर तेरह सितंबर को आप देख पाएंगे crime stories India detective. Bangalore police की कहानी होने वाली है यहाँ कि बेंगलोर में कुछ सीरियस क्राइम हुआ था, उसकी इन्वेस्टिगेशन कैसे की गई थी। हालांकि इसका ऑडियो हिंदी में नहीं होगा। फिर सत्रह तारीख को आप देख पाएंगे सेक्स एजुकेशन, जिसका तीसरा सीजन आएगा और आप इसे नेटफ्लिक्स पे देख पाएंगे। दोस्तों फिर बाईस तारीख को आप देख पाएंगे Jaguar, ये नेटफ्लिक्स पे आ रही है और यहाँ कहानी है नाइनटीन सिक्सटी की। एक होलोकॉस्ट सर्वाइवर जो है वो ग्रुप ऑफ एजेंट्स को ज्वाइन करती है और वो नाजियों से बदला लेना चाहती है। तो इसमें भी इंग्लिश ऑडियो के साथ ही आपको ये सीरीज़ देखनी पड़ेगी। और दोस्तों बाईस तारीख को एक सीरीज़ है, ये है तो हालांकि डॉक्यूमेंट्री सीरीज़, लेकिन ये इम्पॉर्टेंट सीरीज़ है। इसका नाम है monsters inside the twenty four faces of Billy Milligan. दोस्तों ये जो केस था बिली का, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग केस था, नाइनटीन सेवेंटीज़ का केस था और इसने ओहायो ही नहीं पूरे अमेरिका को और पूरे विश्व को एक तरह से चौंका दिया था। बिली ने कई क्राइम किए थे, लेकिन जब अदालत में उसको पेश किया गया तो उसके वकील ने कहा कि ये मल्टीपल डिसऑर्डर से ग्रस्त व्यक्ति है, ये एक बीमार व्यक्ति है, और उसके लिए उन्होंने फिर दलीलें दी। और शायद ये पहला ही मामला था जब कोर्ट में किसी अपराधी को मल्टीपल डिसऑर्डर सिंड्रोम से प्रेरित बताया गया था। और फिर इस मामले में सुनवाई हुई और शायद उसको छोड़ भी दिया गया था। तो ये इस लिहाज से एक इम्पॉर्टेंट केस है जिस पर आप ये डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ देखने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ और रिलीजिंग की घोषणा हो सकती है, अभी तक हुई नहीं है, इसकी डेट कभी भी आ सकती है। जैसे वूट सेलेक्ट पर एक सीरीज़ आने वाली है कैंडी, जिसकी कभी अनाउंसमेंट हो सकती है। sonyliv पे आप रॉकेट बॉयज़ की अनाउंसमेंट की उम्मीद कर सकते हैं और नेटफ्लिक्स पे कोटा फैक्ट्री के दूसरे सीज़न की कोई रिलीजिंग की तारीख भी आ सकती है। और दोस्तों अब बात करते हैं मूवीज़ के बारे में। ये इस महीने काफ़ी मूवीज़ भी आने वाली हैं। हम दो तारीख को देखने वाले हैं After Life of the Party, ये नेटफ्लिक्स पे आने वाली है और इसकी कहानी थोड़ी हल्की फुल्की जैसी होने वाली है। लेकिन तीन तारीख जो है दोस्तों वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीन तारीख को काफ़ी सारी रिलीजिंग है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे आप देख पाएंगे Black widow, और ये जो है ये हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा कई भाषाओं में आ रही है। लेकिन जो मार्वल के फ़ैन हैं वो तीन तारीख को थोड़ी दुविधा में पड़ सकते हैं, क्योंकि Black widow तो रिलीज हो ही रही है। उसके साथ ही जो पहला एशियन सुपर हीरो मार्वल ने क्रिएट किया है उसकी भी मूवी आ रही है शैंग ची। लेकिन ये जो मूवी है ये थिएटर में रिलीज होगी, किसी ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे नहीं आएगी। फिर दोस्तों तीन तारीख को आप जी फाइव पर देख पाएंगे हेलमेट, ये एक कॉमेडी मूवी है। इसमें अपार शक्ति खुराना को आप देखेंगे, प्रनूतन बहल को देखेंगे जो कि अभिनेत्री नूतन की पोती हैं, मोहनीश बहल की बेटी हैं। इसके अलावा अभिषेक बनर्जी भी आपको दिखेंगे। फिर दोस्तों तीन तारीख को ही आप अमेज़ॉन प्राइम वीडियोज़ पे देख पाएंगे सिंड्रेला। ये एक ब्रिटिश अमेरिकन मूवी है जो कि रोमांटिक म्यूज़िकल कॉमेडी मूवी होने वाली है। फिर दोस्तों नौ तारीख को आप देख पाएंगे मैस्ट्रियो, ये डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे आ रही है। आयुष्मान खुराना की एक फिल्म थी अंधाधुन, जो कि काफ़ी चर्चित थी, काफ़ी पसंद की गई थी, तो उसका ये तेलुगु रीमेक है। इसमें आपको नितिन, तमन्ना भाटिया, जेसु सेन गुप्ता जैसे कलाकार दिखेंगे। फिर दोस्तों दस तारीख को भी कई सारी रिलीजिंग है। दस तारीख को नेटफ्लिक्स पे आप देख पाएंगे केट, जो कि एक अमेरिकन एक्शन थ्रिलर मूवी है। फिर दस तारीख को ही आप देख पाएंगे प्रे नेटफ्लिक्स पे ही, ये एक सर्वाइवल थ्रिलर मूवी है। ये दोनों मूवीज़ इंग्लिश में होने वाली हैं। फिर दस तारीख को जी फाइव पर आप देखेंगे नेट, जो कि एक तेलुगु मूवी है। यहाँ एक व्यक्ति की कहानी है जो कि एक लड़की पर सर्विलांस लगाता है, उसके बारे में वो जानकारी हासिल करना चाहता है, लेकिन इसी क्रम में वो खुद ही मुसीबतों में घिर जाता है। और दस तारीख को दोस्तों आप जी फाइव पर ही देख पाएंगे डिक्की लोम, ये एक तमिल मूवी है।
फिर दोस्तों कुछ दिनों का यह जो गैप रहने वाला है और फिर सत्रह तारीख को आप देख पाएंगे नेटफ्लिक्स पे Ankahi Kahaniya. ये एक एंथोलॉजी है जिसमें तीन फिल्में आप देखेंगे। इन तीनों फिल्मों के डायरेक्टर हैं अश्विनी अय्यर तिवारी, अभिषेक चौबे और साकेत चौधरी। और इसमें स्टार भी अच्छे हैं, अभिषेक बनर्जी, रिंकू राजगुरु और डेलजाद हिवाल को आप देखने वाले हैं। फिर दोस्तों बाईस तारीख को आप देख पाएंगे इंट्रूजन, ये नेटफ्लिक्स पे आने वाली है। ये एक कपल की कहानी है जो कि अपने नए घर में शिफ्ट होता है, वहाँ कुछ लोग घुस आते हैं। ये महिला कुछ पता करना चाहती है और उसे पता चलता है कि मुसीबतें तो अभी शुरू ही हुई हैं। तो दोस्तों इसमें फ्रीडा पिंटो आपको दिखने वाली हैं, उसके साथ ही दिखेंगे लोगन मार्शल ग्रीन। तो दोस्तों ये तो थी जानकारी इस महीने रिलीज होने वाली सीरीज़ और मूवी के बारे में। इसके बाद भी अगर कोई रिलीजिंग की अनाउंसमेंट होती है, कोई नई जानकारी सामने आती है तो मैं फिर उसके बारे में तो बताऊंगा ही। तब तक आप मेरे वीडियोस को देखिए, लाइक कमेंट शेयर करिए। पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।